चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो ये क्वेश्चन है हमारा insert five number between eight and twenty six such that the resulting sequence is an A P. तो सबसे पहले तो हम इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं कि जब भी किन्हीं दो नंबर के बीच में या तीन किन्हीं दो नंबर के बीच में कोई एक नंबर इंसर्ट करना हो या दो नंबर इंसर्ट करना हो या थ्री नंबर इंसर्ट करना हो और सारे के सारे नंबर क्या हो, एक एपी में हो, तो उसके लिए हमें क्या करना होता है। तो मान लेते हैं कि हमारे पास दो नंबर हैं, ए और सी दो नंबर हैं, इनके बीच में हमें कोई एक बी नंबर इंसर्ट करना है और ये तीनों के तीनों क्या होंगे, आपस में एपी में होंगे, ठीक है। तो अब जब ये तीनों एपी में है तो हम क्या लिख सकते हैं, B minus A equal to लिख सकते हैं सी माइनस बी, ठीक है। और ये क्या होता है, ये होता है हमारा कॉमन डिफरेंस, ठीक है। और ये जब हमको पता है कि जब तीन नंबर जब एपी में हो तो क्या होता है, बी इक्वल टू होता है A plus C by two, okay, A plus C by two होता है। अब यहाँ पे ये सी माइनस बी के प्ले में हम ये वैल्यू रख देते हैं बी की, तो सी और ए में रिलेशन आ जाएगा हमारा। तो देखिए अब यहाँ से डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, डी इक्वल टू, जब हम बी के प्लेस पे A plus C by two रखेंगे तो ये वैल्यू आएगी C minus A by two, ठीक है। यानी कि जब हम ए और सी के बीच में एक बी वैल्यू रिप्लेस कर रहे थे तो हमारा डी का वैल्यू क्या आ रहा था, ये आ रहा था C minus A divided by two. जब दो वैल्यू हम अगर इसमें इंसर्ट करेंगे तो हमारा वैल्यू कितना आ जाएगा डी का, जब टू वैल्यू इंसर्ट करेंगे तो आ जाएगा C minus A divided by three, ठीक है। यानी कि जितनी वैल्यू हम इंसर्ट करा रहे हैं उससे एक ज़्यादा हमारा ये नीचे डिनोमिनेटर मिल रहा है। तो अगर हमें एन वैल्यू इंसर्ट करानी है तो डी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, डी की वैल्यू आ जाएगी C minus A divided by N plus one. तो ये हमारा डी का वैल्यू होगा। तो इसी तरीके से हम ये वाला क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं हम लोग, हमने कॉन्सेप्ट देखा सबसे पहले क्या था, ये एक फार्मूला निकल गया था हमारा कि D equal to C minus A divided by N plus one, जब हम एन वैल्यू को इंसर्ट करेंगे दो नंबर के बीच में। तो अब हमारा क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन था कि कोई दो नंबर दे रखा है एट और ट्वेंटी सिक्स, इनके बीच में फाइव नंबर हमें इंसर्ट करने हैं और वो सारे के सारे नंबर क्या हों, ए पी में हों। तो सबसे पहले डी निकालना है तो डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, सी के प्लेस पे हम लोग लिखेंगे ट्वेंटी सिक्स और ए के प्लेस पे लिखेंगे एट, तो हो जाएगा twenty six minus eight divided by कितनी वैल्यू इंसर्ट करनी है फाइव, तो कितना हो जाएगा डिनोमिनेटर में फाइव प्लस वन, इसको सॉल्व करेंगे तो डी की वैल्यू आ जाएगी थ्री। यानी कि अब जो हमारा पहला टर्म है, पहला टर्म तो हमें पता है क्या है एट, और जो इंसर्ट करेंगे वो ए टू, दूसरा टर्म एट प्लस थ्री मिलेगा, तो एट प्लस थ्री कितना हो जाएगा इलेवन, तीसरा term eleven plus three fourteen, चौथा term fourteen plus three seventeen, पांचवा term seventeen plus three twenty, छठा term twenty plus three twenty three. यानी कि जो इंसर्टेड नंबर है वो हमारे क्या निकल गए, वो निकल गए eleven, fourteen, seventeen, twenty and twenty three. तो इस तरीके से हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इस कॉन्सेप्ट को हम याद रखेंगे बिल्कुल कि जब दो नंबर के बीच में एन नंबर ऑफ वैल्यू को इंसर्ट करना है और वो सारे के सारी वैल्यू एपी में हो, तब डी इक्वल टू होता है हमारा C minus A divided by N plus one. Okay.